भारतीय संस्कृति में तीर्थ स्थलों का काफी महत्व है। भारत एक ऐसा देश है जो कि उसकी धार्मिक परंपराओं के लिए पूरे विश्व में जाना जाता है। भारत में पर्यटक भी बाहर से आकर तीर्थ स्थलों का आनंद लेते हैं, लेकिन वैश्विक महामारी Corona श्रद्धालु और भगवान के बीच एक दीवार सी बन गई थी। Corona काल में संक्रमण की रोकथाम के लिए मंदिरों और धार्मिक स्थलों जैसे बड़े-बड़े तीर्थ स्थलों के पट बंद कर दिए गए थे, जहां श्रद्धालु भगवान के दर्शन के लिए तरस गए थे। आखिरकार भगवान के दर्शन के लिए रात ताकते श्रद्धालुओं का इंतजार अब खत्म हुआ। जी हां, खंडवा जिले में स्थित ओमकारेश्वर मंदिर के पट अब अड़सठ दिनों के बाद खुलने जा रहे हैं। इतने लंबे लॉकडाउन के बाद भगवान और भक्त जहां एक दूसरे की प्रेम और भक्ति के लिए तरस गए थे, तो वहीं श्रद्धालु अब ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन कर सकेंगे। इस विषय पर खास चर्चा के लिए हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं ACN Bharat के खंडवा संवाददाता प्रतीक मिश्रा। आइए सीधा चलते हैं उन्हीं के पास। तो प्रतीक जी, आपसे जानना चाहेंगे कि अड़सठ दिनों के बाद मंदिर के पट खुलने वाले हैं, तो मंदिर प्रबंधन ने क्या तैयारियां की है?
अ, बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि अड़सठ दिनों के बाद जो है ओमकारेश्वर मंदिर के पट खुलने वाले हैं और श्रद्धालुओं के आवागमन को लेकर के मंदिर प्रशासन ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली हैं। श्रद्धालुओं के लिए मास्क और सैनिटाइजेशन की जो व्यवस्था है वह अनिवार्य रूप से यहाँ पर लागू की गई है और जो भी गाइडलाइन शासन ने यहाँ पर कोविड को लेकर के बनाई है उनका पालन करते हुए श्रद्धालुओं को यहाँ पर दर्शन हेतु आना पड़ेगा।
जी
जी
जी, तो जैसा कि अब इतने लंबे अंतराल के बाद पट खुलने वाले हैं, तो भक्तों में कितना उत्साह देखने को मिल रहा है?
बिल्कुल, एक तरीके से देखा जा सकता है कि लंबे अंतराल के बाद मंदिर खुल रहे हैं और हर कोई भक्त अपने आराध्य के दर्शन करने के लिए आतुर है और श्रद्धालुओं में काफ़ी खुशी की लहर है।
जी
लेकिन कहीं ना कहीं सीमित संख्या में श्रद्धालुओं को वहां पर प्रवेश दिया जाएगा। उससे एक श्रद्धालु जो हैं वो अपनी तैयारी से आएंगे कि उनको किस दिन दर्शन करने जाना है। तो कुल मिलाकर श्रद्धालुओं में खुशी की लहर है। जी
जी, तो क्या यहाँ भी बाकी धार्मिक स्थलों की तरफ वैक्सीनेशन का प्रमाण पत्र देखकर ही दर्शन करने की अनुमति दी जा रही है?
बिल्कुल, मंदिर प्रशासन ने यह स्पष्ट कर दिया है कि मंदिर में प्रवेश के लिए आने वाले जो लोग हैं उन्हीं को प्रवेश दिया जाएगा जो वैक्सीनेशन का अपना सर्टिफिकेट यहाँ पर दिखाएंगे।
जी
चूँकि कोविड काल में यह अत्यंत महत्वपूर्ण हो गया है कि सभी प्रकार के एहतियात जो हैं वो सख्ती से बरते जाएं। जी
जी, लेकिन Corona काल अभी खत्म नहीं हुआ है और अब ऐसी परिस्थितियों में मंदिर प्रबंधन ने कितनी सख्ती बरती है?
बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर मंदिर प्रबंधन ने कोविड की गाइडलाइंस जो हैं उनको ध्यान में रखते हुए श्रद्धालुओं के दर्शन की व्यवस्था की है, जिसमें सभी श्रद्धालुओं को मास्क लगा कर आना है, सैनिटाइजिंग की व्यवस्था अपने साथ में लेकर के आना है, उसके बाद में सोशल डिस्टेंस का जो है यहाँ पर पालन करना है।
जी
और मैं आपको बता दूं कि मंदिर में प्रवेश की जो संख्या है दर्शनार्थियों की वो भी यहाँ पर सीमित रखी जाएगी।
जी
और मंदिर प्रबंधन का स्पष्ट रूप से कहना है कि दर्शनार्थी जो आएंगे वो शासन द्वारा तय की गई जो गाइडलाइन है उनको पूरा करना होगा और उसके बाद में जो भी व्यवस्था यहाँ पर बनाई गई है उसमें मंदिर प्रशासन को भी सहयोग करना पड़ेगा। जी।
जी, तो चलिए इन तमाम जानकारियों के लिए प्रतीक आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
इसी के साथ आप सभी से भी एक अपील है कि मंदिरों के पट खुल चुके हैं और मंदिरों में श्रद्धालुओं के पहुंचने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। सभी भक्तों को कोरोना गाइडलाइन के पालन के साथ ही भगवान के दर्शन करना होंगे, जिससे देश, प्रदेश और दुनिया को कोरोना रूपी राक्षस से मुक्ति मिल सके। तमाम ऐसी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ ACN Bharat पर।